दोस्तों, यदि आप घर बैठे E Shram card बनवाना चाहते हैं तो आज का वीडियो आपके लिए है। पहले बात करते हैं कि E Shram card कौन बनवा सकता है। E Shram card यदि आप प्राइवेट वर्क करते हैं, प्राइवेट जॉब करते हैं, ई पी एफ ओ में रजिस्टर्ड है या E S I C card आपके पास है, या फिर आप गवर्नमेंट कर्मचारी है, एन पी एस में आपका कटौती होती है, तो आप इस कार्ड को नहीं बनवा सकते हैं। मेनली जो लोग असंगठित क्षेत्र में काम करते हैं, मजदूर वर्ग के लोग हैं या जो मनरेगा में काम करते हैं, ऐसे लोग जिनकी संख्या 40 करोड़ से ऊपर है, वो भारत में E Shram card को बनवा सकते हैं। और इसको बनवाने के लिए आपके पास एक वैलिड आधार नंबर होना चाहिए और एक mobile नंबर जो आपके आधार से लिंक होना चाहिए और एक बैंक डिटेल आईएफएससी कोड के साथ होना चाहिए और आयु, आपकी जो आयु है वो 16 से लेके 59 वर्ष तक हो सकती है, तब आप इस कार्ड को बनवा सकते हैं। E Shram card बनवाने के लिए आपको e shram dot G O V dot in पर आ जाना है। इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उसके बाद आपको थोड़ा नीचे आना है, यहाँ पे ई श्रम पर रजिस्टर्ड करे पे आपको क्लिक करना है। यदि आप पहली बार E Shram card बनवाने जा रहे हैं तो इस पर क्लिक करते ही एक नया पेज खुल जाएगा। यहाँ पे आपसे आधार से लिंक जो mobile नंबर है वो आपको टाइप करना होगा और फिर ये कैप्चा कोड आपको हूबहू ऐसे डालना होगा। उसके बाद are you member of employee आपको बताना पड़ेगा कि आप ई पी एफ ओ के यदि मेंबर है तो यस कर देंगे, अदरवाइज नो कर देंगे। और दूसरा है एम्प्लॉई स्टेट इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन के यदि आप मेंबर है तो यस कर देंगे, अदरवाइज नो कर देंगे। फिर आपको सेंड ओ टी पी ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद एक नया विंडो खुल जाएगा, इसमें आपको अपना आधार नंबर डालना होगा और आधार नंबर डालने के बाद I agree to terms and condition के चेक बॉक्स में चेक चेक बॉक्स लगाना होगा। फिर आपको सबमिट ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। फिर उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा, जहां पे आधार से जो आपका एड्रेस है या नाम है वो ले लिया जाएगा। और इसके साथ साथ आपको कुछ और चीज़ें भी इसमें ऐड करनी पड़ेगी, जैसे personal information, address, education qualification, ये सब आपको ऐड करना पड़ेगा। फिर आपको इसमें ऐड करने के लिए continue to enter other detail में आपको क्लिक करना होगा। पर्सनल इन्फॉर्मेशन में सबसे पहले आपको अपना mobile नंबर दिखाई देगा। उसके बाद आपके सामने ऑप्शन है इमरजेंसी mobile नंबर। आप चाहते हैं किसी का नंबर आपको डालना है तो आप इमरजेंसी mobile नंबर में डाल सकते हैं। ईमेल एड्रेस डालना स्वैच्छिक है, आपके पास है तो आप डाल सकते हैं, अदरवाइज इसको छोड़ सकते हैं। वैवाहिक स्थिति में आपको यहाँ सेलेक्ट करना पड़ेगा। यदि आप विवाहित हैं तो मैरिड डालेंगे, यदि आप विवाहित नहीं है तो नेवर मैरिड डालेंगे, यदि तलाकशुदा है तो आप सेपरेटेड डालेंगे, या विधवा है तो विडो डालेंगे। जो भी है आप होंगे तो उसके संबंध में आप डाल देंगे। जैसे मैरिड यदि आप डालते हैं तो मैरिड अगर डालेंगे वैवाहिक तो उसमें आपको सामने ऑप्शन आएगा फादर्स नेम या हस्बैंड नेम, तो यहाँ हस्बैंड नेम आपको चूज़ करना होगा। फिर हस्बैंड का जो नाम है आपको यहाँ डालना होगा, सोशल कैटेगरी डालनी होगी, जो भी आपके हस्बैंड की सोशल कैटेगरी होगी उसको यहाँ पे डाल देंगे। ब्लड ग्रुप यदि आपके पास मालूम है आपको अपने हस्बैंड का तो यहाँ ब्लड ग्रुप डाल देंगे। फिर डिफरेंटली एबल यदि आप विकलांग हैं तो यस करेंगे, अदर यदि आप सही है तो आपको नो ही रहने देना है। नॉमिनी डिटेल में आपको बताना होगा कि आप नॉमिनी डिटेल डालना चाहते हैं तो यस करेंगे, अदरवाइज आप नो भी कर सकते हैं। सबसे पहले आपको नॉमिनी का नाम लिखना होगा, फिर नॉमिनी डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ पे क्लिक करेंगे।
क्लिक करने के बाद आपको जो नॉमिनी की डेट ऑफ बर्थ है वो आपको यहाँ से सेलेक्ट करना पड़ेगा। जैसे 2021 है तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो इस तरीके से एक डेट ऑफ बर्थ आ जाएगा। तो जो भी आपके नॉमिनी का डेट ऑफ बर्थ होगा वहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे और फिर यहाँ से ऊपर का जो एरो का निशान है उससे आप महीना सेलेक्ट कर लेंगे और महीना सेलेक्ट करने के बाद फिर डे सेलेक्ट कर लेंगे, फिर यहाँ सेट ऑप्शन में क्लिक कर देंगे तो आपकी जो नॉमिनी की डेट है वो यहाँ फिल हो जाएगी। उसके बाद जेंडर में आप क्लिक करेंगे, जेंडर में आपकी नॉमिनी की जो भी जेंडर है वो आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद रिलेशनशिप विद में आप एरो में सेलेक्ट करेंगे तो आप हस्बैंड है या फादर है, जो भी नॉमिनी के साथ आपका रिलेशन है यहाँ से आप चूज़ कर लेंगे। चूज़ करने के बाद फिर आपको सेव एंड कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। फिर आपके सामने निवास स्थान से संबंधित जानकारी मांगी जाएगी। आपको सबसे पहले होम स्टेट सेलेक्ट करना है। होम स्टेट का मतलब आप बेसिकली जिस स्टेट से रहने वाले हैं। यदि आप उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं तो आपको यहाँ उत्तर प्रदेश सेलेक्ट करना पड़ेगा। फिर आपको उसके नीचे करंट एड्रेस, करंट एड्रेस का मतलब हुआ जहाँ पे आप अभी वर्तमान में रह रहे हैं। यहाँ पे कुछ करंट एड्रेस आपको यहाँ पे ऑटोमेटिकली आधार से दिखाएगा। आप इसको चेंज भी कर सकते हैं, यहाँ पे हाउस नंबर डाल सकते हैं। वर्तमान में मान लीजिए आप पंजाब में रह रहे हैं तो यहाँ पे आप पंजाब का एड्रेस डाल सकते हैं। स्टेट आप सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे वर्तमान में आप मान लीजिए पंजाब या फिर किसी भी अलग अदर डिस्ट्रिक्ट में, अदर राज्य में रह रहे हैं तो आप यहाँ उसको सेलेक्ट कर लेंगे। करंट एड्रेस में आपका वर्तमान का पता आएगा। उसके बाद आप डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेंगे, जो भी डिस्ट्रिक्ट में आप रह रहे होंगे। उसके बाद सब डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेंगे। सब डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद फिर आपको पिन कोड ऑटोमेटिकली यहाँ लिखा हुआ आएगा। उसके बाद staying at a current location, मतलब वर्तमान में आपका जो आपने जो मूल जो उत्तर प्रदेश में आप रहते थे मान लीजिए, और आप माइग्रेट होकर कहीं और अभी करंट में रहते हैं, तो स्टेइंग एट करंट लोकेशन कितने टाइम से आप रह रहे हैं, दो साल, पाँच साल, दस साल, जितने भी साल से आप यहाँ रह रहे होंगे तो आप इसको यहाँ टिक कर देंगे। माइग्रेट वर्कर में आपको बताना होगा क्या आप माइग्रेट है तो यस कर देंगे, अदरवाइज सब नो कर देंगे। यदि आप यस करते हैं तो आपको रीज़न ऑफ माइग्रेशन यहाँ बताना पड़ेगा। यदि आप काम के सिलसिले में या नौकरी के सिलसिले में माइग्रेट हुए तो यहाँ पहले वाले में ऑप्शन में टिक करेंगे। बिजनेस के सिलसिले में माइग्रेट हो तो बिजनेस टिक करेंगे। फिर एजुकेशन, मैरिज और कोई भी इनमें से कारण नहीं है तो आप अदर ऑप्शन भी सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद नीचे एक चेक बॉक्स है, यदि आप इसको हटाते हैं तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन खुल जाएगा परमानेंट एड्रेस का। यदि आप परमानेंट एड्रेस और करंट एड्रेस आपका सेम है तो यहाँ पे आप चेक बॉक्स लगा रहने देंगे। और यदि आपका परमानेंट एड्रेस और करंट एड्रेस, वर्तमान पता और जो ओरिजिनल पता है वो यदि अलग अलग है तो आपको परमानेंट एड्रेस यहाँ फिल करना पड़ेगा। उसमें house number, locality, state, district, sub district, village, pin code, ये सारी चीज़ें आपको डालनी होगी। फिर आपको सेव एंड कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आपके सामने एजुकेशन क्वालिफिकेशन भरने का पेज खुल जाएगा। अब तक हम तीन फॉर्म यहाँ फिलअप कर चुके हैं, जिसमें हम पर्सनल डिटेल भर चुके हैं, पर्सनल इन्फॉर्मेशन और एड्रेस। जिसमें जो भी आप इन्फॉर्मेशन है भरेंगे वहाँ हरा निशान आपको दिखाई देगा लेफ्ट हैंड साइड में, और एजुकेशन डिटेल अभी हम फिल कर रहे हैं। तो सबसे पहले आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन है फिल करना होगा। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में यदि आप बिल्कुल भी पढ़े लिखे नहीं हैं तो आपको नॉट लिटरेट सेलेक्ट करना है, और यदि आप पढ़े लिखे हैं लेकिन स्कूल नहीं गए हैं तो आपको सेकंड ऑप्शन चूज़ करना है। यदि आप प्राइमरी से कम है तो बिलो प्राइमरी करना होगा, और यदि आप पाँचवीं तक है तो प्राइमरी और मिडिल उसके बाद मिडिल है, फिर सेकेंडरी स्कूल यदि आप हाई स्कूल या इंटर में गए हैं, फिर हायर सेकेंडरी स्कूल, फिर डिप्लोमा सर्टिफिकेट ग्रेजुएट जो भी आपका है यहाँ से आप चूज़ कर सकते हैं। चूज़ करने के बाद ऑप्शन है आपके पास सेलेक्ट फाइल का। तो सेलेक्ट फाइल के लिए आपको चूज़ फाइल में क्लिक करना होगा और चूज़ फाइल करके आप यहाँ से हाई स्कूल या जो भी मार्कशीट आप लगाना चाहते हैं यहाँ से लगा सकते हैं। मार्कशीट जो है वो पीडीएफ या जेपीजी या पीएनजी फॉर्म में होना चाहिए और एक एमबी से कम इसकी साइज़ होनी चाहिए। फिर आपको मंथली इनकम स्लैब जो भी आपकी इनकम है दस हज़ार से कम है, दस हज़ार और पंद्रह हज़ार के बीच में यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे। इनकम सर्टिफिकेट चूज़ करना कोई अनिवार्यता नहीं है, यदि आपके पास है इनकम सर्टिफिकेट तो आप यहाँ चूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज इसको छोड़ सकते हैं। फिर आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा। यदि आपको यहाँ पे कोई फाइल लगाना हो तो आप इसको mobile से ही लगा सकते हैं। उसके लिए आपको एक नया विंडो खोल लेना है और उसमें टाइप करना है जे पी जे ऑप्टिमाइज़र और कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आपको चूज़ फाइल का एक ऑप्शन मिलेगा। इस साइट की मदद से आप जो है किसी भी जो फोटो है उसको आप उसकी एमबी को कम कर सकते हैं। जैसे one point four two M B है, इसको हम क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद ये फाइल सेलेक्ट हो गई है। आपको इसके साइज़ को कम करने के लिए यहाँ पे कंप्रेस इमेज जो है इसको आप हटा के देख सकते हैं। यहाँ यहाँ पर जो सिक्सटी फाइव लिखा है इसको आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। दो चार बार करेंगे तो आप ये जो है इसको फाइल को कम कर देगा। जैसे हमें एट्टी फाइव करके देखते हैं। फिर आपको यहाँ नीचे ऑप्टिमाइज फोटो पे क्लिक करना होगा। आप देख सकते हैं फाइल की जो साइज़ है, ओरिजिनल फाइल साइज़ है एक एम बी से ऊपर की थी और न्यू फाइल साइज़ एक सौ तीन दशमलव पाँच के बी हो चुकी है। तो इस तरीके से आप जो है जस्ट दो चार सेकंड में ही फाइल की साइज़ को या रिजल्ट की साइज़ को कम कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस करने के बाद यहाँ डाउनलोड इमेज है, आप डाउनलोड कर डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद फिर आपको मेन विंडो पर आ जाना है और विंडो पे आ जाके फिर आपको चूज़ फाइल कर लेना है। चूज़ फाइल में आपने जहाँ भी फाइल वो रखा होगा वहाँ से आप इसको सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद फिर ये फाइल जो है आपकी सिलेक्ट हो जाएगी। फिर आपको मंथली इनकम बताना है। इनकम सर्टिफिकेट में आपको चूज़ फाइल कर लेना है। यदि आपके पास इनकम सर्टिफिकेट तो डाल भी सकते हैं, अगर अदरवाइज इसको छोड़ भी सकते हैं। फिर आपको सेव एंड कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। ऑक्यूपेशन एंड स्किल पेज में आपको सबसे पहले प्राइमरी ऑक्यूपेशन सेलेक्ट करना है। यहाँ पे प्राइमरी ऑक्यूपेशन सेलेक्ट करने के लिए click to view NCO code में आपको आई बटन में क्लिक करना होगा। फिर click to view NCO code list में आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पे आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं और डाउनलोड करने के बाद आप जिस भी काम से संबंधित हैं उस काम को यहाँ देख सकते हैं। यहाँ पे अंग्रेजी वर्जन भी दे रखा है और इंग्लिश वर्जन भी दे रखा है। तो जैसे आप यदि वानिकी श्रमिक है, मत्स्य पालन है, टेलर है, सिलाई मशीन है, परिवहन कंडक्टर है, तो आपको यहाँ ये कोड और जो पहला वाला वर्ड है जैसे ट्रांसपोर्ट कंडक्टर है या ड्राइविंग इंस्ट्रक्शन है, तो ये वर्ड आपको यहाँ देख लेना है। दो तीन वर्ड आप देख लीजिए जो भी आपसे रिलेटेड है, जिस काम को आप जानते हैं उसके वर्ड यहाँ से सर्च कर लेंगे, देख लेंगे। उसके बाद आपको बैक कर लेना है। बैक करने के बाद आपको यहाँ पे उसको लिख देना है और ये सर्च इंजन है, सर्च इंजन में आ जाएगा। फिर आपको सेकंड ऑप्शन में working experience in primary occupation, आप इसको अपने काम को कितने सालों से कर रहे हैं यहाँ पे आप डाल देंगे, दो या चार, जितने सालों से आप कर रहे हैं। सेकेंडरी ऑप्शन में भी आपको उस टेबल से देख लेना है और यहाँ पे आप उस वर्ड को टाइप करेंगे, जैसे एस ई डब्ल्यू स्विंग। तो जैसे ही आप स्विंग टाइप करेंगे तो आपके नीचे दो तीन ऑप्शन आ जाएंगे। तो आप जिस भी ऑपरेटर से या जिस भी काम से आप संबंधित है उसको आप सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद फिर ऑक्यूपेशन सर्टिफिकेट यदि आपके पास है, आप उसको अपलोड करना चाहते हैं तो चूज़ फाइल ऑप्शन से आप यहाँ से चूज़ फाइल कर सकते हैं, अदरवाइज इसको बाद में भी कर सकते हैं। उसके बाद how did you acquire skill, आपने स्किल कैसे प्राप्त किया है। यदि आपने कोई प्रशिक्षण लिया है, टेक्निकल ट्रेनिंग लिया है, तब जाके आपने वो काम सीखा है तो आपको पहले वाले ऑप्शन में टिक करना होगा। यदि आपने कोई प्रशिक्षण नहीं लिया है तो आपको सेकंड ऑप्शन में चूज़ करना होगा। फिर आपको सब स्किल में आपको बताना होगा कि हेरिडिटी, यदि आपने प्रशिक्षण, व्यावसायिक प्रशिक्षण लिया है तो हेरिडिटी चूज़ करेंगे। यदि आप, आप अपने काम को सेल्फ लर्निंग, यदि आपने आप सीखा है तो सेल्फ लर्निंग, यदि लर्निंग ऑन द जॉब, यदि आप काम करते हुए सीखे हैं तो आप थर्ड ऑप्शन चूज़ करेंगे। इस तरीके से आप फोर्थ ऑप्शन में अदर भी चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद स्किल टू बी अपग्रेडेड में आपको यहाँ बताना होगा कि आप जो अपनी स्किल को बढ़ाना चाहते हैं तो वो ट्रेनिंग लेके, वोकेशनल प्रशिक्षण लेके आप करना चाहते हैं या फिर टेक्निकल, या तो व्यावसायिक या फिर टेक्निकल, कौन सा परीक्षण आप भविष्य में करना चाहेंगे। तो यदि आप व्यावसायिक चाहेंगे तो वोकेशनल चूज़ करेंगे, यदि आप टेक्निकल ट्रेनिंग चाहते हैं तो टेक्निकल वाले ट्रेनिंग में आप चूज़ कर देंगे। फिर आपको यहाँ से सेव एंड कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। दोस्तों, यदि पहली बार आप हमारे चैनल में आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जिससे आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम से मिल सके। उसके बाद बैंक अकाउंट डिटेल आपको डालना होगा। यहाँ पे आप देखेंगे कि यदि आपका बैंक अकाउंट आधार से लिंक है तो यहाँ यस दिखाएगा। बैंक अकाउंट यदि आपका फ़ोन नंबर कनेक्ट है तो भी यहाँ शो होगा। फिर आपको यहाँ registered with bank account number, यहाँ यदि आप नो करते हैं और फिर आपको यहाँ नो करने से बैंक अकाउंट डिटेल आप नहीं डाल पाएंगे। और यदि आप यस कर देंगे तो बैंक से संबंधित या सरकार, केंद्र सरकार से संबंधित जो भी सब्सिडी मिलेगी वो आपके खाते में सीधे यहाँ पहुँच जाएगी। तो यहाँ पे बैंक अकाउंट नंबर डालना ज़रूरी हो जाता है। यहाँ पे आपको बैंक अकाउंट नंबर दो बार डालना होगा, एक बार नीचे कंफर्म में। फिर अकाउंट होल्डर का नाम, जैसे आप अकाउंट होल्डर का नाम होता है वैसे आपको सेम टाइप कर देना है। फिर आपको आईएफएससी कोड डालना है। फिर बैंक नेम, जैसे बैंक ऑफ बड़ौदा या bank of state bank of India. फिर ब्रांच नेम, ब्रांच का जो एड्रेस होता है वो आपको डालना है। फिर यहाँ पर यहाँ पे आपको सेव एंड कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। आपके सामने प्रीव्यू सेल्फ डिक्लेरेशन का एक पेज खुल जाएगा, आप इसको प्रिंट भी ले सकते हैं। यहाँ पे जो भी जानकारी आपने भरी थी उसको आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, इत्मीनान से चेक करेंगे। और एक डिक्लेरेशन दे रखा है, इसको आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा। इसमें लिखा है कि I am not a member of E S I C E P F O, यदि कि आप ये घोषित कर रहे हैं कि हम, मैं जो हूँ E S I I C का मेंबर नहीं हूँ या ई पी एफ ओ का मेंबर नहीं हूँ, अर्थात आप प्राइवेट कर्मचारी जो होते हैं उनका ई एस आई कार्ड बना होता है या उनका प्रोविडेंट फंड करता है, तो आपको ये मेंबर नहीं होना चाहिए। यदि आप हैं तो फर्दर आप पे कार्रवाई हो सकती है। I am not a income tax payer, आप ये घोषित कर रहे हैं कि मैं एक इनकम टैक्स पेयर नहीं हूँ, अर्थात जो इनकम टैक्स पे करता है उसको ये कार्ड नहीं बनाया जा सकता। और तीसरा है all the information provide by me be validate at the time of receipt of any scheme, सारी जानकारी जो आपने दी है वो एकदम सही है। उसके बाद एक चेक बॉक्स दे रखा है, उसको आप क्लिक कर सकते हैं, क्लिक करना होगा, सॉरी क्लिक करने के बाद इसमें लिखा है कि आप इनकम टैक्स पे ही नहीं है वगैरह वगैरह, इसको आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा। फिर आपको यहाँ पे सबमिट ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। ऑप्शन में क्लिक करने के बाद एक ओटीपी फिर आपके मोबाइल नंबर पर आएगा, आपको उस ओटीपी को डाल देना है और वेरीफाई ऑप्शन पे क्लिक करना होगा।
उसके बाद फिर आपको सबमिट ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। सबमिट ऑप्शन में क्लिक करने के बाद आपके mobile में एक मैसेज आ जाएगा कि आपका जो है E Shram card बन चुका है और उसके बाद वाले पेज में आपको E Shram card दिखाई देगा और एक यूनिवर्सल अकाउंट नंबर आपको दिखाई देगा। आप चाहे तो uan card को डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के लिए एक लिंक दे रखा है, डाउनलोड uan card, आपको इस पर टैप करना होगा और टैप करने के बाद आप इस अपने कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। फिर आपको किसी दुकान में जाके इसको प्रिंट आउट ले सकते हैं और लेमिनेशन करा के इसका यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड, ये था आज का वीडियो जिसमें हमने देखा कि घर बैठे आप कैसे फ्री में E Shram card यूज़ कर सकते हैं। आने वाले भविष्य में हम E Shram card की सहायता से बहुत सारी सरकारी योजनाओं का लाभ ले सकते हैं। तो फ्रेंड, ये था आज का वीडियो। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।